शीतल और अंकित एक शादी अटेंड करके अपनी कार से लोट रहे थे। उनकी कार उस समय एक सुनसान रास्ते से गुजर रहे थे। अजकल बिल्कुल भी रोमेंटिक नहीं रहे गए हो। अरे ऐसा क्यों? हम दोनों अकेले हैं, कार में हैं, सुनसान रास्ता है। लेकिन मजाल है कि तुम्हारे मुझसे आई लव यू निकल जाए। शादी के पहले तो आई लव यू, आई लव यू इतनी बार बोलते थी कि लगता था कि तुम्हारे मुझसे ने टेप रिकॉर्डर रिवर्स मोड में चला दिया हूँ। लेकिन अब अब तो आई लव यू सुने अर्सा हो जाता है। शीतल की बात सुनकर अंकित कार में ब्रेक लगाता है और उसकी तरफ देखते हुए चिला कर बोलता है। आई लव यू, आई लव यू शीतल। पागल हो गयो क्या। क्यों क्या हुआ। इतनी जोर से इस उनसान जगा में कौन बोलता है आई लव यूू। क्या शीतल। आई लव यू बोलो तो दिक्कत, आई लव यू ना बोलो तो दिक्कत। अरे गुस्सा मतो माई लव, शादी के बाद प्यार केयर में बदल जाता है। और उस पर जब पत्नी प्रेगनेंट हो, तो केयर और ज़्यादा करनी पड़ती है। इसका क्या मतलब, रास्ते में बात ही ना करो। अरे रात हो गई ना, और सुनसान जगा है, इसलिए लगता है जल्वी से यहां से निकल जाओ। ये क्याकर अंकित ने फिर से गारी को गेर में डाला और गारी आगे बढ़ा दी। अभी भी मुश्कित से दो-तीन किलोमीटर ही गए होंगे कि अचानक से तेज आंधी चलने लगे। साथ ही जोर-जोर से बादल करशने लगे। विश्ली भी चमकने लगे। अरे, ये अचानक से मौसम कैसे खराब हो गया। तभी जोरों की बारिश भी शुरू हो गए। ये लोग, तुम बड़ा रोमेंटिक-रोमेंटिक कह रही थी ना। मौसम ही हो गया पुरा रोमेंटिक। वो बारिश में धीरे-धीरे बढ़े जा रहे थे। तभी कुछ दूर पर उन्हें एक बड़ा सा पेड़ गिरा दिखा और मजबूरन उन्हें गाड़ी रोपनी पड़ी। यार, शीतल, ये तो बड़े बुरे फसे हम लोग, यार। वो कुछ तेर उसी तरह गाड़ी में बैठे रहे, बारिश अब बंद हो चुकी थी। शीतल, बारिश तो बंद हो गई, अब इस पेड़ को हटाना होगा। मैं तुम्हारी मदद करू। अरे शीतल, पागल हो क्या, बेबी है तुम्हारे पेड़ में। अंकित कार से निकल कर बाहर गया और वो पेड़ हटाने लगा। लेकिन अचानक से आकाश में बिचली कड़ी और नीचे जमेन पर आगिरी। अंकित के स्पॉट डेथ हो गई। शीतल ने ये देखा तो वो भागी-भागी कार से बाहर आए। लेकिन अंकित का शरीर तो पूरी तरह शांत पढ़ गया था। काश की अंकित शीतल के उस गर्व भरी पुकार को सुन पाता। काश की वो उसके आशो पोच पाता। लेकिन वो तो पड़ा हुआ था अचे इत मूर्दा। शीतल ने किसी तरह उसकी लाश को गाड़ी में डाला। फिर पेड को हटायो और खुद से ड्राइव करके घर की ओर जाने लगी। वो गाड़ी तो चला रही थी लेकिन उसकी आंसु रुपने का नाम ही नीले रहे थे। बारिश फिर से शुरू हो गए थी। तब कुछ दूरी पर उसे एक बुढ़ा आद्मी हाथों में लालते और एक डंडा लिये हुए दिखाई दिया। वोसे काले कप्रे पहने हुए थे। अरे इस सुंसान जगह में ये बुढ़ा आद्मी क्या कर रहा है। लगता है बारिश के करण भल्स क्या है। मुझे इसकी मदद करी हुथी। शीतर ने अपनी काल उस बुढ़े अर्वी के पास रोलती और कार का शीशा खोलते हुए उससे पुछा। अरे बाबा इस सुंसान अंधेरी रात और इस बारिश में यहां क्या कर रहा हूँ। आपको कहा जाना है। चली मैं आपको छोड़ दू। जाना तो है बहुत दूर लेकिन मैं ऐसे नहीं जा सकता। क्या मतलब ऐसे नहीं जा सकता। मैं भूखा हूँ। बिना कुछ खाए मैं जा नहीं पाऊंगा। पर मेरे पास तो खाने को कुछ भी नहीं है बाबा है तेरे पास है तुम वो मुझे खाने को दे दे क्या बाबा तेरे पेट का बच्चा वो दे दे मुझे खाना है उसे अरे आगो लूँ क्या तुम दिमाग खराब है तुम्हारा मैं यहाँ पहले से परिशान हूँ, मेरे पती की मौत हो गई और तुम, तुम ये बक्वास कर रहे हो बक्वास नहीं, बेदे तेरा बच्चा तभी शीतल को लगा कि उसकी कार की सीट पर कोई और अता कर बैठी है क्योंकि उसके कानों में उसके चूड़ियों की आवाद आ रहे थी शीतल ने कार के शीशे में जब पीछे की सीट की और देखा तो उसने देखा कि एक भयानत चुडएल अंकिस को अपनी गोद में लिए बैठी हुई है ये देखकर शीतल के चेहरे का रंग उड़ गया चुड़ एल बेटी जरो मत मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुँचाने बानी तुम बस यहां से जल्दी निकलो जल्दी शीतल कुछ समझ पाती इतने में वो बुड़ा उसकी गारी के आगे आकर खड़ा हो गया और शीतल को घूर घूर कर देखने लगा मुझे अपना बच्चा खिला दे खिला दे अपने पेट का बच्चा मुझे भूख लगी है खिला दे बेटी इसकी बात मत सुन और जल्दी से निकल यहां से नहीं तो ये माल देगा तुझे चढ़ा दे अपनी गारी इस पर गारी चढ़ा दू? अरे छी कैसे हो सकता है? मैं किसी की हत्या नहीं कर सकती अरे बेटी तू समझा कर ये बुढ़ा जिंदा नहीं है ये तो सालों पहले मर गया है और मरे हुए की कैसी हत्या तो देर मत कर नहीं तो सब खत्म हो जाएगा चढ़ा दे अपनी गारी इस पर चढ़ा दे शीतर लुदेर बुन में थी लेकिन पता नहीं क्यों उसके पैर उस चुड़ेल को सुनकर एक लीटर पर चले गए और उसने जोरों की टकर उस बुढ़े को माटी बुढ़ा बहुत उपर तक हवा में उड़ गया और एक पेर की डारी पर बैट गया और उसे घूर ने लगा शीतर ने शेशे में जब उसे देखा तो उसके आथे पटी के खटी रह गए बेटी मैंने कहा था नहीं वो पहले से मरा हुआ है वो कभे नहीं मर सकता तू अब तेजी से यहां से निकल क्योंकि वो बहुत गुस्से में आ गया है और वो अब अपनी गलत शक्तियों का प्रयोग करेगा और तेरी मती को भ्रमित करेगा लेकिन तुझे रुकना नहीं है क्योंकि तू रुकी तो तेरी मौत हुजाएगी जैसे मेरी और मेरी पेट के बच्चे के मौत हुँ थी सालों पहले इसलिए भाग भाग यहां से अपनी रफ्तार और बढ़ा शितल कार को भगाये जा रहे थे तब ही उसने देखा कि सड़क पर कई सारे छोटे छोटे बच्चे भुट्टों के बल उसकी कार की ओर चले आ रहे है यह देखकर उसके हाथ पैर फूल गए खिप खिप सारे बच्चे सड़क पर कैसे आ रहे है वो बच्चे नहीं है वो भूत का फैलाय जाल है जो तुम्हारी बुद्धी को भ्रम में डाल रहा है तो इन पर भी चढ़ा दे अपनी गारी नहीं में यह नहीं कर सकती यह करना पड़ेगा नहीं तो यह भूत अपने मनसूबों में सफल हो जाएगा और जानती हो जो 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 रात बढ़ेगी इसकी ताकत बढ़ेगी इसके माया का जाल और बढ़ेगा क्योंकि यह इसका इलाका है और इसमें प्रवेश करते ही इसके माया का जाल ताकत पर हो जाता है इससे कुछ मतसोच और चढ़ा देगा रही और हाँ जो जो रोशनी होगी इसके माया खत्म भी होगी शीतल ने कार उन पर चढ़ा दे लेकिन जैसा कि उस चुड़ैल ने कहा था वो सब कुछ उस भूत का फैलाय जाल था कार के टकर के पहले वो सारे बच्चे गाया हो गया उसके बाद उस भूहे भूत ने और भी अपना जाल थालाया सड़क पर अचानक एक बहुत बड़ी खाई बन गई उसे देख शीतल फिर से डर गई मट डर वो खाई नहीं है वो उस भूत का जाल है चल निकल यहां से शीतल ने अपनी गाड़ी आगे बढ़ा दी और फिर जैसा कि उस चुडैल ने कहा था वो भी उस भूत का जाल ही था शीतल की कार फिर ते तेज रफ्तार में आगे बढ़ी फिर उसने देखा कि आगे रेलवे का फाटक है और वो फाटक बंध है उसे दूर से रेल गाड़ी भी आती हुए दिखाए दी वो अपनी कार में ब्रेक लगानी वाली थी कि तभी बेठी वो उसका जाल है कोई ट्रेन नहीं आ रही है निकल निकल यहां से जल दी वो बुड़ा भूत आ रहे है अपनी तेजगती से तुझे मारने तेरे बच्चे को मारने शीतल ने अपनी कार को आगे बढ़ा दिया आगे जाकर रास्ते में उसे हाथियों का जुंड दिखाए दिया लेकिन चुडैल ने कहा कि वो सब चक्रव्यू है उस धूटका उसमें फसना मत शीतल ने गाड़ी आगे बढ़ा दिया आगे जाकर उसे रास्ते में एक गर्वती ओरत दिखी जो सड़क खिनारे खड़ी उसे गाड़ी रोपने को कह रही थी बिलकुल भी मत रुकना बिलकुल नहीं ये जाल है मैं फस चुकी हूँ इस जाल में और अपना बच्चा को चुकी हूँ लेकिन तुझे नहीं फसते दूगी नहीं फसते दूगी तुझे शीतल गाड़ी को भगाते हुए आगे निकल गई वो गरबती औरत वहां से गायब हो चुकी थी शीतल तेज रफकार से गाड़ी चलाते हुई जा रही थी अब दिन निकल आया था रोश्नी होने लगी थी मैं कब तक इस तरह भागते रहूँगी वो भूत कब तक मेरा पीछा गरता रहेगा ये पूश्ती हुई शीतल ने जैसे ही कार के पीछे देखा तो वो चौक रहे क्योंकि कार के पीछे तो कोई चुड़ैल थी ही नहीं उल्टा अंकित उसे घूर पूर कर देख रहा था ओए इतना घूर क्यो रही है बहुत देर सो गया क्या मैं इतनी देर से तो गाड़ी चला रही है शीतल अब भी आंखे पाड़े अंकित को देख रही थी अंकित तुम जिन्दा हो कहीं ये भी तो उस भूत का कोई जाल नहीं जिन्दा हो मतलब भूत का जाल अँच क्या हो गया तुझे ये सब क्या बढ़ बढ़ा रही है अगता है कुछ जादा ही कार चला ले तुने शीतल अंकित को अब भी घूर घूर कर देख रही थी और उस चुडैल की बातों को याद कर रही थी जब उसने कहा था कि सवेरा होते ही उस भूत का जाल समाप्त हो जाएगा इसका मतलब अंकित के मौत भी उस बूरे भूत का एक जाली थी ये भगवान तेरा लाख लाख शुक्रिया और शुक्रिया उस रखवाली चुडैल का जिसने मेरे परिवार को बिखरडे से बचा लिया इस घटना को आज कई साल बीट गए है लेकिन शीतल जब भी उस खटना को याद करती है